नमस्कार मित्रों। पिछले कुछ दिनों से कोरोना वाइरस महामारी को ले करके पश्चिम मंगाल में विवाद का क्रम चल रहा है। मैं कहता हूं ये विवाद अच्छे के लिए हुआ और इस विवाद के कारण पश्चिम मंगाल का भला होगा। इस बिवात के कारण पश्रिम बंगाल की आम जनता का भला होगा और इस बिवात के कारण देश का भला होगा जहां पहले पश्रिम बंगाल की सरकार चीन की पच्चिनों पे चल रही थी वहीं केंद्र की टीम जब पश्रिम बंगाल पहुंची उसके बाद पश्रिम बंगाल क की स्तिती स्पस्ट हो रही है अब सही आकड़े सामने आ रहे हैं जहां पहले लोगों को राशन नहीं मिल रहा था अब PDS राशन बटवारे के सरकारी सरकूलर इशू हो रहे हैं जहां पहले बहुत थोड़े टेस्ट हो रहे अब टेस्ट की मात्रा भी बढ़ाई जा रही है जहां पहले बजारों में हजारों की भीड़ी कटा हो रही थी अनावशक चीजों की खरीदारी हो रही थी अनावशक चीजों की दुकाने खुली हुई थी अब प्रशाशन सक्ति दिखा रहा है यही प्रशाशन पहले लाचा दिखता था मैं कहता हूं जो कुछ भी हुआ ये पश्चिम मंगाल के भले के लिए हुआ और पश्चिम मंगाल की जनता को यह अधिकार है और जनता जानना चाहती है सई आंकड़े क्या है सई इस्तिती क्या है और इस अधिकार को कोई नहीं छीन सकता यहां तक कि वहां की सरक सरकार भी इसे उनसे बंचित नहीं कर सकती मैं पश्शिम बंगाल सरकार से आज भी यह निवेदन करूंगा कि जो भी टोली जो कुछ कुछ भी सुझाओ देगी हम सबको उसे पॉजिटिव ले करके उसको इंप्लिमेंट करने की आवस्यक्ता है तभी हम एक होकर के सही डंग से सही तरीके से इस कोरोना भायरस से लड़ पाएंगे जै हिन जै भारत